हाय बडीज, मेरा नाम है मनीष और ये हमारा यूट्यूब चैनल Margdarshak Guruji। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं मे बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी इस कॉन्सेप्ट के बारे में। दोस्तों ना तो ये मैं है ना मे हैव है, ये है मे बी जिसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी जुड़ा हुआ है। इसको यूज कैसे किया जाता है आइए समझते हैं। दोस्तों इसकी आइडेंटिफिकेशन है दो, रहा रही रहे आकर है हुए हैं, लेकिन उसके आगे लगा हुआ है शायद, तो हम लोग मे बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी इस्तेमाल करते हैं। रहा रही रहे आकर होगा होगी होंगे, लेकिन इसके आगे भी लगा हुआ है शायद, तब इस कॉन्सेप्ट का हम इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा सेंटेंस बनाकर देखते हैं दोस्तों, शायद रहा रही रहे आकर है हुआ है। क्या आपने इस आइडेंटिफिकेशन को पहले भी कहीं देखा है? एग्जैक्ट आप समझ सकते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में आइडेंटिफिकेशन है, रहा रही रहे आकर है हुआ है। जैसे वह बाजार जा रहा है, मैं खाना खा रहा हूं, मैं उससे बात कर रहा हूं, वह लेटर लिख रहा है, वह क्रिकेट खेल रहे हैं, राम मूवी देख रहा है, ऐसे सेंटेंस। लेकिन उस आइडेंटिफिकेशन में अगर शायद का भाव आ जाए, पॉसिबिलिटी का सेंस आ जाए, तो हम लोग उसको प्रेजेंट कंटिन्यूअस विथ पॉसिबिलिटी अगर ऐड कर ले तो सब्जेक्ट मे बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी देन ऑब्जेक्ट, इस कॉन्सेप्ट को क्रिएट किया जा सकता है। दोस्तों यहां पर मैंने इंडिकेट करने के लिए लिखा भी है possibility with present continuous tense. अगर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का कोई सेंटेंस और उसमें पॉसिबिलिटी को ऐड कर दिया जाए, जैसे देखो राम फैन रिपेयर कर रहा है और उसमें पॉसिबिलिटी लगा दे हम लोग, शायद राम फैन रिपेयर कर रहा है, तो शायद क्या हो गया, पॉसिबिलिटी, संभावना हो गया। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ जब पॉसिबिलिटी आ जाती है तो ये कॉन्सेप्ट आ जाता है वहां पर, शायद राम बाजार जा रहा है, शायद वह तुम्हें घूर रहा है, शायद इंडिया मैच हार रही है, शायद वे क्रिकेट खेल रहे हैं, शायद वह नया मोबाइल खरीद रहा है, शायद वह सब्जियां काट रही है, शायद उसकी मम्मी रोटियां बना रही है, शायद वह, शायद वह काम कर रहा है, शायद स्टूडेंट्स होमवर्क कंप्लीट कर रहे हैं। तो रहा रही रहे आकर हैं हुए आए और वो भी शायद वाले सेंस में, तो मे बी का कॉन्सेप्ट वहां पर आ जाता है। दोस्तों रहा रही रहे आकर होगा होंगे होंगे भी आए और उसके आगे शायद लग जाए तो भी मे बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी आता है। अब देखने में ऐसा लग रहा होगा आपको कि रहा रही रहे आकर होगा होंगे होंगे मतलब ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस है, बिल्कुल भी नहीं, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का ही कॉन्सेप्ट है। देखिए क्या होता है दोस्तों, हमारे सामने ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो प्रेजेंट में ही है पर हमारे जुबान से निकल जाता है, उसके लिए होगा होगी होंगे। कैसे? जैसे सोचो हम घर पर ही हैं, है ना, और हम घर पर ही है और हम स्टेशन पर जाने की तैयारी कर रहे हैं, है ना। हमने, अ, मोबाइल ऐप में ट्रेन का टाइम देखा, है ना, और हमने मोबाइल पर जैसे ही वो ट्रेन की लोकेशन देखी, उसकी ट्रैकिंग देखी, तो हमको समझ में आएगा शायद ट्रेन स्टेशन पर आ रही होगी, जल्दी चलो, जल्दी निकल जाओ, नहीं तो हम ट्रेन मिस कर देंगे। ट्रेन स्टेशन पे आ रही होगी, तो आ रही होगी ये फ्यूचर है क्या? बिल्कुल भी नहीं, प्रेजेंट अभी की बात हो रही है कि शायद ट्रेन स्टेशन पे आ रही होगी। देखो शायद मोहन मुझे कॉल कर रहा होगा। अभी आप देखो, अभी आप मोबाइल निकालते हैं और उसको देखते हैं तो मोहन के बहुत सारे मिस कॉल्स हैं, है ना, और फिर मिस कॉल्स में आप देखते हो कि अचानक मोहन का कॉल आ जाता है, तो आप बोलते हैं शायद मोहन मुझे कॉल कर रहा होगा। तो आप उसको उठाते हैं, फटाक से रिसीव कर लेते हैं। अब जरा समझना, जैसे हमारे पास से हमारा ही कोई दोस्त निकला, उसकी हमारे ऊपर ध्यान नहीं थी, हमारी उसके ऊपर ध्यान नहीं थी, वो हमारे पड़ोस से निकल गया। बाद में हम उससे देखते हैं, अरे वो मोहन है, लेकिन जाने दो, मोहन को मतलब डिस्टर्ब मत करो, मोहन शायद बाजार जा रहा होगा। तो वो इस वक्त ही हम बात कर रहे हैं कि मोहन शायद बाजार जा रहा होगा, उसको डिस्टर्ब मत करो, वो जल्दी में है, वो शायद मोहन बाजार जा रहा होगा। तो बाजार जा रहा होगा, क्या ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस को एक्सप्रेस करता है? बिल्कुल भी नहीं, ये इसी वक्त की बात है। लेकिन हम शायद वह बाजार जा रहा है ऐसा ना बोलकर हम बोलते हैं शायद वो बाजार जा रहा होगा, जल्दी जल्दी में, मतलब है हुए की जगह हम लोग बहुत सारे प्रेजेंट के सेंटेंस में होगा, होगी, होंगे इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं होता कि वो फ्यूचर हो जाता है। ऐसा कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं है कि किसी भी सेंटेंस में गागी गे या होगा होगी होंगे आए तो वो फ्यूचर ही होगा, बिल्कुल भी नहीं। वो पास्ट का सेंटेंस भी हो सकता है, वो प्रेजेंट का सेंटेंस भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है उस कंडीशन पर। मैंने आपको बताया सेंटेंस हमेशा फीलिंग बेस्ड होते हैं, इमोशन बेस्ड होते हैं। अगर उसका आप सेंस समझ पाते हैं तो आप सेंटेंस को सही ट्रांसलेट कर पाएंगे। अगर आप सेंटेंस को वर्ड के हिसाब से ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे, मेरा मानना है आप गलत इंग्लिश बोलेंगे, आप गलत सेंटेंसेस बनाएंगे। आपको सेंस समझना चाहिए कि वो सेंस किस बारे में हो रहा है, क्या वो प्रेजेंट का सेंस है, पास्ट का सेंस है या फ्यूचर का सेंस है। अगर ये आप समझ पाएंगे, आप सेंटेंस सही तरह से बोल पाएंगे। ठीक है, देखो शायद राम बाजार जा रहा है या शायद राम बाजार जा रहा होगा, ये दोनों सेंस प्रेजेंट के ही है, इसलिए मे बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अब तक पिछले मैंने जो भी समझाया, जैसे कैन भी समझाया, कुड भी समझाया, शुड भी समझाया, मस्ट भी समझाया, तो मैंने वहां समझाने की कोशिश की है कि भाई जैसे कैन भी है तो कैन और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस दोनों को मिक्स कर दो तो कैन भी बन जाता है, है ना। कुड और पास्ट कंटिन्यूअस टेंस दोनों को मिक्स कर दो तो कुड भी बन जाता है। शुड और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस दोनों को मिक्स कर दो शुड भी बन जाता है। लेकिन मे के साथ ये कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता। मे एक अलग कॉन्सेप्ट है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस एक अलग कॉन्सेप्ट है। मैं सकता सकती सकते आकर है हुआ है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस रहा रही रहे आकर है हुआ है, सॉरी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस रहा रही रहे आकर है हुआ है। अगर ये दोनों को हम मिक्स करते हैं ना तो थोड़ा सा ये होता है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस तो है ही और साथ में पॉसिबिलिटी भी है, तो ये दोनों इंक्लूड हो जाती। हम लोगों ने उन कॉन्सेप्ट्स में क्या देखा है, वो डायरेक्ट इंक्लूड होते हैं, लेकिन यहां पर क्या होता है, ये पॉसिबिलिटी वाला सेंस क्रिएट करता है। जैसे शायद वह यहां आ रहा है, ऐसा नहीं होता कि शायद वह यहां आ रहा हो सकता है, बिल्कुल नहीं, शायद वह यहां आ रहा है। उसमें कॉन्सेप्ट में क्या था, कैन बी और could be वाले कॉन्सेप्ट में वहां पर था कि शायद वह यहां आ रहा हो सकता है या वह यहां आ रहा हो सकता है, लेकिन इसमें वैसा नहीं होता कि शायद वह यहां आ रहा हो सकता ना, शायद वह यहां आ रहा है। बिल्कुल हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के आइडेंटिफिकेशन लेते हैं और उसके आगे शायद लगा देते हैं। देखो शायद ट्रेन स्टेशन पे आ रही है, so train may be arriving at the station. शायद मोहन शायद शायद मोहन सो रहा है। So Mohan may be sleeping. देखो हम मोहन के घर गए, है ना, बाहर से दरवाजा बंद दिखा, हमने देखा, हमने दरवाजा नॉक करने की कोशिश की पर कोई हलचल नजर नहीं आई। तो मेरे ही साथ मेरा दोस्त था, उसने बोला जाने दे यार, डिस्टर्ब मत कर, शायद मोहन सो रहा होगा। तो ये होगा फ्यूचर तो नहीं है दोस्तों, प्रेजेंट ही है। तो शायद मोहन सो रहा है, मोहन में बी स्लीपिंग, या शायद मोहन सो रहा होगा, जाने दो उसको डिस्टर्ब मत कर, शायद मोहन सो रहा होगा, तो ये प्रेजेंट ही है, मोहन में बी स्लीपिंग। शायद तुम्हारा भाई पढ़ाई कर रहा होगा, your brother may be studying. शायद राम एक्सरसाइज कर रहा होगा, राम में भी एक्सरसाइजिंग। शायद मोहन ब्रश कर रहा होगा, मोहन में भी ब्रशिंग। शायद राधा खाना बना रही है, राधा में भी कुकिंग फूड। शायद उसकी मम्मी, मतलब किसकी मम्मी, राधा की मम्मी, शायद उसकी मम्मी आ, बर्तन साफ कर रही होगी, her mother may be washing utensils. शायद उसकी मम्मी कपड़े धो रही होगी, her mother may be washing clothes. शायद आ, शिवाय टीवी देख रहा होगा, Shivay may be watching TV. तो जब शायद आ जाए और रहा रही रहे आकर है हुए आ जाए, तो ये possibility with present continuous tense may be को लेकर आ जाता है। ठीक है ना दोस्तों, जैसे हमको एक ही सेंटेंस को सभी में बनाना है, शायद वो यहां आ रहा है, मैंने उससे अभी बात की, वो शायद यहीं आने का बोल रहा था, वो शायद वो यहां आ रहा है, so he may be coming here. शायद वो यहां नहीं आ रहा है, he may not be coming here. क्या वह यहां आ रहा है? May he be coming here. वह यहां क्यों आ रहा है? Why may he be coming here. कौन यहां आ रहा है? Who may be coming here. शायद तुम्हारे पापा तुम्हें कॉल कर रहे हैं, your father may be calling you. शायद तुम्हारे पापा तुम्हें कॉल नहीं कर रहे हैं, your father may not be calling you. क्या तुम्हारे पापा तुम्हें कॉल कर रहे हैं? May your father be calling you. तुम्हारे पापा तुम्हें कॉल क्यों कर रहे हैं? Why may your father be calling you. कौन तुम्हें कॉल कर रहा है? Who may be calling you. जैसे शायद महेंद्र सिंह धोनी सिक्सर लगा रहे हैं, so Mahendra Singh Dhoni may be hitting sixes. Mahendra Singh Dhoni sixes नहीं लगा रहे हैं, so Mahendra Singh Dhoni may not be hitting sixes. क्या महेंद्र सिंह धोनी सिक्सेस लगा रहे हैं? May Mahendra Singh Dhoni be hitting sixes. Mahendra Singh Dhoni sixes क्यों लगा रहे हैं? Why may Mahendra Singh Dhoni be hitting sixes. कौन सिक्सेस लगा रहे हैं? So who may be hitting sixes. शायद इंडिया मैच जीत रहा है, India may be winning the match. India match नहीं जीत रहा है, India may not be winning the match. क्या इंडिया मैच जीत रहा है? May India be winning the match. India match क्यों जीत रहा है? Why may India be winning the match. कौन मैच जीत रहा है? Who may be winning the match. वह यहां एडमिशन, शायद वह यहां एडमिशन ले रहा है, he may be taking admission here. वह यहां एडमिशन नहीं ले रहा है, he may not be taking admission here. क्या वह यहां एडमिशन ले रहा है?
May he be taking admission here वह यहाँ एडमिशन क्यों ले रहा है? Why may he be taking admission here कौन यहाँ एडमिशन ले रहा है? Who may be taking admission here शायद राम लेटर लिख रहा है। So Ram may be writing a letter शायद राम लेटर नहीं लिख रहा है। So Ram may not be writing a letter क्या राम लेटर लिख रहा है? May Ram be writing a letter Ram letter क्यों लिख रहा है? Why may Ram be writing a letter कौन लेटर लिख रहा है? Who may be writing a letter शायद वह किताब पढ़ रहा होगा। मैं होगा बोल रहा हूँ, पर यह फ्यूचर नहीं है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस ही है ना, मतलब ये मे वाला। शायद वह किताब पढ़ रहा होगा। He may be reading book शायद वह किताब नहीं पढ़ रहा होगा। He may not be reading book क्या वह किताब पढ़ रहा होगा? May he be reading book वह किताब क्यों पढ़ रहा होगा? Why may he be reading book कौन किताब पढ़ रहा होगा? Who may be reading book दोस्तों, कुछ रिटर्न सेंस में सेंटेंसेस को देख लेते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पर सेंटेंसेस है पाँचों। जैसे मोहन टीवी देख रहा होगा, शायद मोहन टीवी देख रहा है। So Mohan may be watching TV. शायद मोहन टीवी नहीं देख रहा होगा। Mohan may not be watching TV. क्या मोहन टीवी देख रहा होगा? May Mohan be watching TV. Mohan TV कब देख रहा होगा? When may Mohan be watching TV. और कौन टीवी देख रहा होगा? Who may be watching TV. दोस्तों, जैसे कोई लड़का है, जैसे मैंने बोला सागर सो रहा होगा, मुझे ऐसा लगता है सागर सो रहा होगा, संभावना है, तो शायद सागर सो रहा होगा, तो सागर मे बी स्लीपिंग। शायद सागर नहीं सो रहा होगा, शायद शायद सागर नहीं सो रहा होगा, Sagar may not be sleeping. क्या सागर सो रहा होगा? May Sagar be sleeping. Sagar कैसे सो रहा होगा? How may Sagar be sleeping. कौन सो रहा होगा? So who may be sleeping.
एक छोटा सा सेंटेंस और बना लेते हैं, जैसे वह डाउनलोड कर रहा होगा। ही मे बी डाउनलोडिंग शायद वह डाउनलोड कर रहा होगा। ही मे बी डाउनलोडिंग शायद वह डाउनलोड नहीं कर रहा होगा। He may not be downloading क्या वह डाउनलोड कर रहा होगा? मे ही बी डाउनलोडिंग है ना? वो डाउनलोड क्यों कर रहा होगा? सो वाई और पूरा सेंटेंस जोड़ दो। और कौन डाउनलोड कर रहा होगा? तो ये ऊपर लिख देता हूँ मैं। Who may be downloading दोस्तों, इसी तरह अगर हम लोग थोड़ा मे और मे बी के बीच के डिफरेंस को समझ ले तो शायद मे बी बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाए। दोस्तों, मे होता है शायद सकता सकती सकते आकर है हुआ है, और मे बी आईएनजी होता है शायद आकर रहा रही रहे आकर है हुआ है। देखो, जैसे मे में हमको सेंटेंस बनाना, शायद वह यहाँ आ सकता है, इसमें क्या बनेगा? शायद वह यहाँ आ रहा है। ट्रेन स्टेशन पे पहुँच सकती है, शायद ट्रेन स्टेशन पे पहुँच सकती है, शायद ट्रेन स्टेशन पे पहुँच रही है। इलेक्ट्रीशियन फ़ैन रिपेयर कर सकता है, शायद, है ना, शायद इलेक्ट्रीशियन फ़ैन रिपेयर कर सकता है, शायद इलेक्ट्रीशियन फ़ैन रिपेयर कर रहा है। दोनों कॉन्सेप्ट अलग है। जैसे एक सेंटेंस में बनाते हैं, जैसे तुम लेटर लिख सकते हो, शायद तुम लेटर लिख सकते हो, so you can sorry you may you may क्या लिख सकते हो? लेटर लिख सकते हो। You may write a letter, तुम लेटर लिख सकते हो। तुम लेटर नहीं लिख सकते हो, you may not write a letter. क्या तुम लेटर लिख सकते हो? May you write a letter. तुम लेटर कैसे लिख सकते हो? How can you, sorry, how may you, how may you write a letter. कौन लेटर लिख सकता है? Who may write a letter. तो ये तो हुआ मे का, इसमें बनाना है जैसे तुम लेटर लिख सकते हो, अब यहाँ तुम शायद तुम लेटर लिख रहे हो, you may be, you may be writing a letter. तुम लेटर नहीं लिख रहे हो, शायद तुम लेटर नहीं लिख रहे हो, you may not be writing a letter. क्या तुम लेटर लिख रहे हो? May you be writing a letter. तुम लेटर कैसे लिख रहे हो? So how may you be writing a letter. और कौन लेटर लिख रहा हो सकता है या कौन लेटर लिख रहा है, किसकी संभावना है लेटर लिखने की? So who may be writing a letter.
दोस्तों, यहाँ पर मैं और मे बी दोनों को हम लोगों ने स्लाइटली समझ लिया। तो गाइस दोनों ही अलग कॉन्सेप्ट्स हैं। मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको मे बी उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगा हुआ है, ये कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया हो। अगर कोई कंफ्यूजन दिमाग में है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा, कॉल कर सकते हैं मुझे, अभी नंबर वैसे ही थंबनेल पर या मैं बोलूं वीडियोस के अंदर आने लग जाएंगे। अगर आप चाहें तो कॉल करके मुझसे पूछ सकते हैं किसी भी तरह की प्रॉब्लम के लिए, मैं सॉर्ट आउट जरूर करूंगा। Thank you so much for watching this video till the end.